नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी बहुत ज़्यादा कह रहे थे कि सामान्य हिंदी पढ़ा दो, सामान्य हिंदी पढ़ा दो। चलो सामान्य हिंदी पढ़ लो। साहित्यिक हिंदी, सामान्य हिंदी दोनों वर्ग के विद्यार्थियों के लिए है Pawan Dutika. पवन दूतिका अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने लिखा है और हमने आपको पवन दूतिका के जो लेखक हैं, जो रचयिता हैं, हरिऔध जी का कल साहित्यिक परिचय भी करा दिया था। पूरा चैप्टर कोशिश करेंगे, हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो दो पार्ट में हो जाएगा। तो जगन्नाथ दास रत्नाकर का मैं अगले दिन पढ़ा दूंगा, पहले ये पढ़ लेते हैं ताकि सामान्य और साहित्यिक दोनों साथ साथ चलता रहे। हालांकि बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, केवल व्याकरण थोड़ी सी भिन्न है सामान्य की और एक दो चैप्टर भिन्न है, बाकी सब कंबाइन चलना है। सामान्य साहित्यिक दोनों वर्ग के विद्यार्थियों के लिए पवन दूतिका है। तो एक एक मीनिंग के साथ हम लोग पढ़ेंगे इसको। आ, यहां पर देखिए क्या लिखा है, बहुत ढंग से समझिएगा, ठीक है। कि बैठी खिन्नायक दिवस वे गेह में थी अकेली, आके आंसू दृग युगल में से थे धरा को भिगोते। बैठी खिन्नायक दिवस वे गेह में थी अकेली, आके आंसू दृग युगल में थे धरा को भिगोते। आई धीरे इस सदन में पुष्प सदगंध कोले, प्रातः वाली सुपवन इसी काल वातायनों से। समझो कि बैठी थी कौन, खिन्ना माने उदास, यानी जब भगवान कन्हैया गोकुल से, वृंदावन से मथुरा को चले जाते हैं तो तमाम गोपियां भी विरह व्यथित होती हैं। इधर राधा जी स्पेशल विरह व्यथा में व्यथित रहती हैं, तो रोती थीं। राधा जी यहाँ पर रो रही हैं। तो एक दिन अकेली राधा जी दुखी बैठी थी। कहाँ बैठी थी समझो, खिन्ना माने होता है उदास या दुखी, ठीक है। यक का अर्थ होता है एक, दिवस का अर्थ होता है दिन, वह माने वह, वह कौन, राधिका जी। गेह माने होता है घर, अकेली माने अकेली, जानते हो। एक दिन राधा जी अपने घर में अकेली बैठी थी। फिर क्या हो रहा था, आके आंसू दृग युगल, दृग युगल का युगल माने होता है दोनों, ठीक है, और दृग माने होता है नेत्र, ठीक है, दृग माने होता है नेत्र और युगल माने होता है दोनों। दोनों नेत्रों में थे आंसू आ रहे।
धारा माने धरती को भिगो रहे मतलब गीला कर रहे थे, यानी दोनों आंखों से निरंतर अश्रु प्रवाह हो रहा था। राधिका जी अकेली घर में थीं, ऐसे में श्री कृष्ण की याद में उनके दोनों नेत्रों से अविरल आंसुओं की धारा बह रही थी और धरती को गीला कर रही थी। आई धीरे, इसी मध्य में क्या हुआ, एक घटना घटती है। कौन सी घटना? आई धीरे इस सदन, सदन मतलब होता है घर, पुष्प सदगंध, सदगंध मतलब होता है सुगंध, ठीक है, को ले, ले माने ले करके। फिर इस घर में जहां पर राधा जी बैठी थी वहां पर पुष्पों की सुगंध को लेकर के आई धीरे, धीरे से आई। क्या? प्रातः वाली सुपवन, सुपवन मतलब होता है सुंदर पवन, सुंदर पवन यानी शीतल मंद सुगंध, सुगंधित पवन, मंद मंद पवन, जो जो मनुष्य को लाभ पहुंचाती उसे सुपवन कहते हैं। तो प्रातः वाली सुंदर पवन इसी काल, इसी काल माने होता है इसी समय, वातायन माने होता है खिड़की, ठीक है, खिड़की या झरोखा से, यानी इसी समय इस घर में पुष्पों से की सुगंधी से युक्त प्रातः वाली सुंदर पवन खिड़कियों के माध्यम से या झरोखों के माध्यम से या फिर वातायनों के माध्यम से घर में प्रवेश करी किया। मतलब पवन ने, वो पवन प्रातः वाली जो थी वो पुष्पों की सुगंधी से युक्त थी और घर में खिड़कियों के माध्यम से आती है, यानी हवा चलने लगी। फिर क्या हुआ, दूसरा देखिएगा, संतापों को विपुल बढ़ता देख के दुखिता हो, धीरे बोली सदुख उससे श्रीमती राधिकायों, प्यारी प्रातः पवन इतना क्यों मुझे है सताती, प्यारी प्रातः पवन मुझको क्यों है इतना सताती, क्या तू भी है कलुषित हुई काल की क्रूरता से। संतापों अर्थात होता है दुखों, ठीक है, विपुल माने बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा या अत्यधिक, बढ़ता देख के दुखिता हो, दुखित हो करके और दुखी हो करके, यानी पवन के आगमन से उसके संताप, उसके दुख और बढ़ गए। तो संतापों को अत्यधिक बढ़ता हुआ देख करके जब उसके दुख, यानी उसका जो दुख था, उसकी परेशानियां थी, बहुत ज्यादा बढ़ने लगी उस हवा के माध्यम से, उस हवा के कारण, तो उसको देख करके दुखिता हो, दुखी हो करके।
धीरे बोली सदुख, सदुख मतलब दुख के साथ श्रीमती राधिका, यो श्रीमती राधिका उससे धीरे से बोली। क्या बोली? प्यारी प्रातः पवन इतना क्यों मुझे है सताती। हे प्यारी प्रातः वाली पवन मुझे इतना क्यों सता रही है? क्या तू भी कलुषित हुई है? क्या तू भी कलुषित हुई है, यानी कि मलिन हुई है, यानी कि मुरझाई हुई है काल की क्रूरता से। क्या तू भी समय के चक्र में पड़ करके तू भी कलुषित हो गई है, तू भी मुरझा गई है, तू भी मलिन हो गई है? राधा ने कहा कि हे पवन, तू मुझे इतना क्यों सताती है? क्या तू भी मेरी तरह काल से कलुषित हुई है, काल से कलुषित हुई है? तो फिर कहती है राधिका कि मेरे प्यारे नव जलद से कंज से नेत्र वाले, मेरे प्यारे नव जलद से कंज से नेत्र वाले, जाके आए न मधुबन से और न भेजा संदेशा। मैं रो रो के प्रिय विरह में बावली हो रही हूँ, जाके मेरी सब दुख कथा श्याम को तू सुना दे। फिर क्या कहती हैं राधिका जी, पवन को अपना संदेश श्री कृष्ण के पास ले जाने के लिए कहती हैं। क्या कहती हैं कि मेरे जो प्यारे हैं, नव माने नवीन, जलद माने होता है मेघ यानी कि बादल, मेरे प्यारे नव जलद अर्थात नवीन मेघों से माने के समान, उपमा अलंकार यहां पर है, रस आपका वियोग श्रृंगार है, ठीक है, अलंकार यहां पर उपमा है, और कंज और भाषा खड़ी बोली है, ठीक है। कंज से, कंज माने होता है कमल, नेत्र माने नयन, यानी मेरे प्यारे नव जलद से अर्थात घनश्याम, मेरे प्यारे जो घनश्याम है श्री कृष्ण है, घन की तरह श्याम है, वह श्री कृष्ण कंज से नेत्र वाले जो कमल नयन हैं, कमलों अर्थात कमल के समान नेत्रों वाले हैं, जाके आए न मधुबन से, यानी जब वो मथुरा गए हैं तो ना वहां से वापस लौटे हैं और ना ही कोई संदेशा भेजा है। मैं रो रो के प्रिय विरह से, मैं अपने प्रिय श्री कृष्ण के विरह से, वियोग से बावली हो रही हूँ, पगलाए जा रही हूँ, और जाके मेरी सब दुख कथा श्याम को तू सुना दे। जैसे जैसे मैं बता रही हूँ वैसे वैसे तू संपूर्ण कथा मेरे दुख की जाकर के श्याम सलोने को सुना देना। फिर आगे कहती है कि अब रास्ता बता रही है राधिका, रास्ता बता रही हैं कि कैसे तुमको जाना है और क्या-क्या रास्ते में मिलेगा, और ये करना है ये नहीं करना है, कि वहां जाकर के ये करना है वो नहीं करना है, ऐसे जाना है वैसे जाना है, सारा उनको पूरा डिटेल देती हैं, डिटेल में उनको बताती हैं, किसको, पवन को। कौन? राधिका। कहती हैं कि ज्यों ही मेरा भवन, अगर आप ढंग से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे तो आपको पूरा का पूरा अर्थ वैसे ही मिल जाएगा, क्योंकि बातचीत ही है, बहुत कठिन नहीं है। ज्यों ही मेरा भवन तज, तज माने त्याग करके, ठीक है, तू अल्प, अल्प माने होता है थोड़ा, आगे बढ़ेगी, जैसे ही मेरे भवन को त्याग करके थोड़ा सा आगे बढ़ेगी। शोभा वाली सुखद, शोभा वाली यानी सौंदर्यशाली, सुखद सुख देने वाली, कितनी मंजु माने सुंदर, मंजु माने सुंदर, कुंजे मिलेंगी, कुंजे मिलेंगी, कुंज माने होता है छोटी सी बगीचा, बावड़िया, ठीक है, कुंजे मिलेंगी, ठीक है, कुंजे मिलेंगी यानी कि वाटिकाएं मिलेंगी, बावड़ियां मिलेंगी, बगीचे मिलेंगे छोटे छोटे। प्यारी छाया मृदुल स्वर से मोह लेगी तुझे वे, और उसकी जो वाटिका जो मिलेंगी, छोटी छोटी बगीची मिलेंगी, बगियां मिलेंगी, और उस छोटी छोटी जो सुंदर सुंदर कुंजों की जो छाया है, प्यारी छाया है उसकी मृदुल स्वर से, और वहां पर मृदुल कोमल स्वर बह रहे हैं, किनके? पक्षियों के। मोह लेंगी तुझे वे, तो, तो तुझे वे सम्मोहित कर लेंगी, मोह लेंगी। तो भी मेरा दुख लख लख माने देख कर, ठीक है, तो भी मेरा दुख देख कर वहां जाना विश्राम लेना, फिर भी मेरा दुख देख करके वहां जा करके तू मेरे दुख को ध्यान में रखना और वहां विश्राम नहीं तुझको लेना, वहां आराम मत करने लगना, ठीक है। तो पटना देहरी लखनऊ काश्मीर सुख दे, पटना देहरी लखनऊ, पटना देहरी लखनऊ, पटना दिल्ली लखनऊ। अब इसमें एक बातचीत भी है कि एक दुल्हन से कोई कहता है कि पटना देहरी लखनऊ काश्मीर सुख देत, हा? कि कर्नाटक नेपाल की जइयो कंत निकेत। पटना अर्थात घूंघट ना, पट माने घूंघट, ना माने नहीं, देहरी, देहरी मतलब दिल्ली, देहरी मतलब देरी, तू घूंघट मत डाल। लखनऊ, लख माने देख, नऊ माने उनको, ऐसे तो तू उनको देख। का समीर सुख देत, क्या समीर सुख दे रही है। तो ऐसे इसमें श्लेष अलंकार है, तमाम देशों के नाम भी हैं और साथ में स्थानों के नाम भी हैं और उसका अर्थ भी अलग निकल रहा है। तो ऐसे ही यहां पर लख का अर्थ होता है देखना। तो लख वहां जाना विश्राम लेना, तो मेरे दुख को वहां पर ध्यान रखना और ऐसा ना हो कि वहीं पर तू विश्राम लेने लगना। फिर कहती है कि थोड़ा आगे सरस रव का धाम सत पुष्प वाला, अच्छे अच्छे बहुद्रुम लतावान सौंदर्यशाली, प्यारा वृंदा विपिन मन को मुग्धकारी मिलेगा। आना जाना इस विपिन से मुह्यमाना न होना। कहती हैं कि थोड़ा आगे सरस, सरस माने होता है रसपूर्ण, रव माने होता है ध्वनि, अर्थात मीठी ध्वनि वाला, धाम माने होता है घर, सतपुष्पों वाला अर्थात सुंदर सुंदर सच्चे पुष्पों वाला, वास्तविक सौंदर्य से युक्त पुष्पों वाला घर मिलेगा। किसका? ध्वनि का घर मिलेगा, सरस ध्वनि का धाम, सतपुष्प वाला। यानी थोड़ा जैसे आगे तू बढ़ेगी तो तुझको मृदुल ध्वनियों से युक्त सतपुष्पों वाला कौन? अच्छे अच्छे बहुत सारे द्रुम माने होता है वृक्ष, वृक्ष, लतावान सौंदर्यशाली, लताओं से युक्त सौंदर्यशाली अनेक वृक्ष तुझे मिलेंगे। प्यारा वृंदा विपिन, प्यारा वृंदावन मिलेगा। वृंदा विपिन मतलब वृंदावन प्यारा मिलेगा, मन को मुग्धकारी मिलेगा, अर्थात मुग्धकारी मन को मोहने वाला, सतपुष्पों वाला, मृदुल ध्वनि का भंडार। क्या मिलेगा? बहुत सारे लतावान वृक्ष जहां पर हैं, ऐसा सुंदर, ऐसा मनमोहक तुझको वृंदावन मिलेगा। आना जाना, वहां से आना और जाना, आना और चली जाना और चले आना। क्या? विपिन से, उस जंगल से आना जाना, लेकिन मुह्यमाना न होना, मोहित न होना। तू पवन को बहुत ज्यादा समझा देती हैं राधिका जी, कहती हैं तू आना जाना पर मुह्यमाना न होना, लेकिन मोहित मत होना। देखो कहीं पर, ठीक है। फिर देखो कहती हैं कि जाते जाते अगर पथ में क्लांत कोई दिखावे, तो जाके सन्निकट उसकी क्लांतियों को मिटाना। धीरे धीरे परस करके गात उत्ताप खोना, सदगंधों से श्रमित जन को हर्षितों सा बनाना। जाते जाते अगर पथ माने होता है रास्ता, अगर जाते जाते रास्ते में तुझे क्लांत माने होता है थका हुआ, थका या दुखी दोनों बातें होती हैं, ठीक है, परेशान कह सकते हैं। कोई अगर तुझे थका, दुखी या परेशान दिखाई दे तो जाके सन्निकट, सन्निकट मतलब होता है उसके पास चली जाना, और उसकी क्लांतियों को अर्थात उसके थकावट को, उसकी मुरझाएपन को मिटा देना। अगर तुझको कोई रास्ते में थका बटोही दिखाई दे तो जाना और उसकी सारी थकान को धीरे धीरे उसको स्पर्श करके, उसके पास जाकर के धीरे धीरे परस, परस माने होता है स्पर्श करके, गात माने शरीर को और उत्ताप माने होता है गर्मी को, खोना माने समाप्त कर देना। धीरे धीरे उसको स्पर्श करके उसकी गर्मी, उसके शरीर की ताप को, शरीर के तापमान को कम कर देना। सदगंधों से श्रमित, सदगंध अर्थात अपनी सुगंध, सुगंधित हवा से उस श्रमित जन अर्थात थके हुए व्यक्ति को हर्षितों सा बनाना, यानी कि प्रसन्न वदन कर देना, खुश कर देना, खुशियों, खुशी, खुश लोगों जैसा बना देना, हर्षितों सा, प्रसन्न जनों जैसा बना देना उसको। ठीक है, फिर आगे देखो क्या कहती हैं कि लज्जाशीला पथिक महिला, मंदाक्रांदा छंद है, ठीक है, मंदाक्रांदा छंद है, मंदाक्रांता छंद है। और जैसे मैं पढ़ रहा हूं इसको पढ़ने का यही तरीका है कि लज्जाशीला पथिक महिला जो कहीं दृष्टि आए, होने देना विकृत वसना, तो न तू सुंदरी को, जो थोड़ी भी श्रमित वह हो, गोद ले श्रांति खोना, होठों की और कमल मुख की म्लानताएं मिटाना। ये है इसकी ध्वनि असली। तो लज्जाशीला अर्थात जो शर्मीली, लज्जाशीला शर्मीली, पथिक महिला, पथिक महिला मतलब राहगीर। पहले जो गौना होता था तो ससुर बुला के ले जाते थे, ससुर जी आगे आगे और महिला पीछे पीछे होती थी, बहुरिया पीछे पीछे होती थी और ससुर जी आगे आगे होते थे। ऐसे ऐसे लोग बुला के पैदल जाते थे। पहले वाहन थे नहीं, या तो बैलगाड़ी में जाते थे, बहुत ज़्यादा दूरी होती थी, 10-15 किलोमीटर तो आदमी ऐसे ही चला जाता था टहलते खेल खेल में। तो कहता लज्जाशीला पथिक महिला, कि राहगीर अगर कोई लज्जाशील यानी कि बहुरिया कोई लज्जाशील घूंघट काढ़े हुए, पथिक महिला यानी कि राहगीर महिला जो कहीं दृष्टि आए, दृष्टि आए मतलब अगर दिखाई दे, तो होने देना विकृत वसना। विकृत वसना माने होता है वस्त्रहीन। विकृत वसना यानी जिसके वस्त्रों को विकृत कर दिया गया हो उसको कहते हैं विकृत वसना। तो कहते हैं विकृत वसना होने देना न तो सुंदरी को, तो उस सुंदरी को तू वस्त्रहीन मत होने देना, यानी उसके वस्त्रों को मत उड़ाना।
जो थोड़ी भी श्रमित हो, श्रमित माने अगर थोड़ी भी वो थकी हो तो उसको गोद में ले लेना और श्रांतिक होना, उसकी थकान को मिटा देना। हवा से कह रही हैं राधिका। होठों की और कमल मुख, रूपक अलंकार है कमल मुख में, होठों की और उसके कमल रूपी मुख की जो मलिनताएं होंगी, जो झुर्रियां होंगी, जो रूखापन होगा, उसको मिटा देना। ठीक है। फिर कहती हैं कि कोई क्लांता कृषक ललना, कोई क्लांता कृषक ललना खेत में जो दिखावे, धीरे धीरे परस उसकी क्लांतियों को मिटाना। जाता कोई जलद यदि हो व्योम में तो उसे ला, छाया द्वारा सुखित करना तप्त भूतांगना को। कहती हैं राधिका, अगर कोई क्लांता मतलब होता है थकी हुई, कृषक ललना किसान की स्त्री, खेत में जो दिखावे, अगर खेत में तुझे कोई किसान की स्त्री कृषक महिला तुझको दिखे तो धीरे धीरे इस परस माने स्पर्श करना उसको, उसकी क्लांतियों को यानी कि उसकी थकान को मिटा देना, जो ताप होगा उसको मिटा देना। और जाता कोई जलद माने होता है बादल, अगर कोई बादल, व्योम माने होता है आकाश, अगर कोई बादल आकाश में जा रहा हो तो उसे लाना और उसकी छाया के द्वारा अर्थात छाया के माध्यम से उसको सुखित करना यानी कि उसको प्रसन्न करना। ठीक है। तप्त भूतांगना को, तप्त माने होता है ताप, तप्त माने क्या होता है, तप्त माने होता है गर्मी से व्याकुल, गर्मी से व्याकुल। भूतांगना माने स्त्री को, ठीक है। तो उस स्त्री, जो उस गर्मी से व्याकुल स्त्री को तू क्या करना, प्रसन्न करना, सुखित करना, अर्थात ठंडक पहुंचाना उसको। कैसे? आकाश में अगर कोई बादल का टुकड़ा जा रहा हो तो उसको सूर्य के सामने ले आना और छाया कर देना, और उसकी छाया के द्वारा ही तू उस भूतांगना को सुखित कर देना। तमाम प्रश्न बनेंगे, ध्यान दीजिएगा तो सब हो जाएंगे। फिर कहते हैं जाते जाते, हाँ छूटा तो नहीं है, हाँ ठीक है। फिर कहते हैं कि जाते जाते, जाते जाते मथुरा धाम, हाँ यहां देखो कि जाते जाते पहुंच मथुरा धाम में उत्सुका हो, यानी यहां यहां तो जाना, लोकोपकारिणी राधा का चित्रण हुआ है इसमें। कहती हैं कि जाते जाते पहुंच मथुरा धाम में उत्सुका हो, न्यारी शोभा वर नगर की देखना मुग्ध होना। अब देखो मस्त आया है कि जाते जाते, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, जाते जाते दो बार लिख गया है। पहुंच मथुरा धाम में, फिर जब मथुरा धाम में पहुंच जाना तो वहां उत्सुक होकर के न्यारी शोभा अर्थात संपूर्ण संसार से जिसकी शोभा, जिसकी सुंदरता न्यारी है, वर माने होता है श्रेष्ठ, वर माने श्रेष्ठ नगर की देखना, शोभा, वर नगर की देखना, शोभा उस श्रेष्ठ नगर की देखना और मुग्ध होना, वहीं पर जाकर तू मुग्ध होना यानी मोहित होना, वहीं पर जाकर के उत्सुका होना, बीच रास्ते में इधर उधर नहीं भटकना, फिर नहीं तो जानती हो हमको, फिर हाँ हम फिर तुमसे कोई काम नहीं कहेंगे, तुमको हम सहेली नहीं मानेंगे। पवन से राधा कह रही हैं कि अगर जाते जाते, अब जाते जाते अंततः जब मथुरा धाम में पहुंचना तो भले ही उत्सुक हो जाना, और उत्सुका तुम हो ही जाना, क्योंकि न्यारी शोभा वर नगर की देखना मुग्ध होना, उस श्रेष्ठ नगर की जो न्यारी शोभा है, संपूर्ण जग से अलग शोभा है, उसको देखना और उससे तू मोहित होना। तू होवेगी चकित लख के मेरु से मंदिरों को, तू होवेगी चकित, तू आश्चर्यचकित हो जाएगी। लख माने देख के, लख के यानी देख के, मेरु मतलब होता है सुमेरु पर्वत के समान मंदिरों को, सुमेरु पर्वत जो सोने का पर्वत था, तो ऐसे सुमेरु पर्वत के समान स्वर्ण मंदिरों को देख करके तू चकित हो जाएगी। आभा वाले कलश जिनके दूसरे अर्क से हैं, जिनके आभा वाले यानी कि सौंदर्यशाली, आभा वाले यानी कि सौंदर्यशाली कलश जिनके मंदिरों पर, उन मंदिरों पर सौंदर्यशाली कलश दूसरे अर्क अर्थात दूसरे सूर्य के समान है। उपमा अलंकार। कहते हैं कि जाते जाते पहुंच मथुरा धाम में उत्सुका हो, जाते जाते अब तुम अंततः मथुरा धाम में जब पहुंच जाना तो वहां उत्सुका होकर के उस श्रेष्ठ नगर की शोभा देखना और मोहित हो जाना, और तुम मोहित हो ही जाओगी कि वो, और तू होवेगी चकित लग के मेरु से मंदिरों को, तू वहां सुमेरु पर्वत के समान स्वर्ण मंदिरों को देख करके तू मोहित और चकित दोनों हो जाएगी, क्योंकि उसके जो आभा वाले कलश, उसकी जो सौंदर्य शोभा संपन्न कलश हैं, वो दूसरे सूर्य के समान प्रतीत होते हैं, ऐसे सुंदर हैं। ठीक है, फिर देखना कि देखे पूजा समय मथुरा मंदिरों मध्य जाना, नाना वाद्यों मधुर स्वर की मुग्धता को बढ़ाना, किम वाले के रुचिर तरु के शब्दकारी फलों को धीरे धीरे मधुर ध्रुव से मुग्ध हो हो बजाना। समझो, कि देखे पूजा समय मथुरा मंदिरों के मध्य जाना। देखे अर्थात देख, सुन, पूजा के समय मथुरा मंदिरों मध्य जाना, मथुरा के मंदिरों के मध्य जाना। देख तू अगर पूजा के समय मथुरा के मंदिरों के मध्य जाना, तो नाना माने होता है विभिन्न, क्या होता है? विभिन्न। नाना माने विभिन्न वाद्यों, वाद्य यंत्रों और मधुर स्वर की मुग्धता से यानी आकर्षण से, आकर्षण को वहां पर बढ़ा देना। मुग्धता यानी कि सम्मोहन को तू वहां पर बढ़ा देना। देख तू पूजा के समय मथुरा और के मंदिरों के मध्य चली जाना और आ, विभिन्न प्रकार के वाद्य यंत्रों से तू मधुर स्वर की, मधुर स्वर के सम्मोहन को बढ़ा देना। ठीक है। किंवा माने होता है अथवा, अथवा लेके रुचिर तरु, रुचिर माने होता है सुंदर, तरु माने होता है वृक्ष, ठीक है, के शब्दकारी फलों को, अथवा तू ले जा करके शब्दकारी फल अर्थात जो ध्वनि उत्पन्न करने वाले विभिन्न वृक्षों में फल होते हैं, ध्वनि उत्पन्न करने वाले, जैसे सूख जाते हैं तो ध्वनि उत्पन्न करते हैं, जैसे एक बड़ी वाली इमली होती है जिसको खाया नहीं जाता, इमला उसको बोलते हैं, तो वो भी सूख जाता है तो आवाज़ करने लगता है। या तुम बेल ले, ले लो, बेल जो होते हैं बेल पत्री वाले बेल, जिनका बेल का शरबत पिया जाता, तो वो भी बेल अगर सूख जाते हैं तो आवाज़ करने लगते हैं। ठीक, तो वही कहती है कि अथवा लेके रुचिर तरु, रुचिर माने होता है सुंदर, तरु माने वृक्ष के शब्द, शब्दकारी अर्थात ध्वनि करने वाले फलों को ले लेना। और धीरे धीरे मधुर रव माने होता है ध्वनि, मधुर ध्वनि से मुग्ध हो हो बजाना, वहां सम्मोहित हो हो करके तू अपनी हवा के माध्यम से उन फलों को बजा देना। ठीक, फिर देखो यहां पर, तू देखेगी जलद तन को जा वहीं तद्गता हो, होंगे लोने नयन उनके ज्योति उत्कीर्णकारी। तो आप देखिए इसका अर्थ समझ लेते हैं कि कहते हैं कि तू देखेगी जलद तन को, जलद मतलब होता है बादल, यानी जिसको हम कहते हैं घन, तन माने होता है शरीर, ठीक है, कि तू देखेगी जलद तन को अर्थात श्यामल शरीर को तू देखेगी, यानी कि बादलों जैसे घन जैसे श्याम शरीर को, यानी घनश्याम को देखेगी। जा वहीं तदगता हो, तत् माने वहीं पर, गता माने जाकर के, तू वहां पर जाकर के, तदगता हो यानी कि वहां पर उपस्थित होकर के, तू वहां पर उपस्थित होकर के देखेगी उस घनश्याम को, तो कैसे पहचानेगी वो बता रही है राधिका कि जब तुम वहां पर पहुंच जाओगी तो कैसे पहुंचा पहचानोगी। होंगे लोने, लोने मतलब होता है सुंदर, होंगे लोने नयन उनके, ज्योति उत्कीर्णकारी। उनके जो नेत्र हैं, नयन माने होता है नेत्र, उनके सुंदर नेत्र होंगे, ज्योति उत्कीर्णकारी अर्थात प्रकाश को विकीर्ण करने वाले, प्रकाश विकीर्ण करने वाले, ठीक है, प्रकाश विकीर्ण करने वाले उनके सुंदर नेत्र होंगे, ऐसे पहचान लेना। एक तो देखेगी वहां पर तो जलदतन यानी श्याम, घनश्याम जैसा उनका शरीर होगा, सांवले बादलों जैसा उनका शरीर होगा, रंग होगा, और उनके सुंदर नेत्र प्रकाश विकिरण करने वाले होंगे। मुद्रा होगी, मुद्रा मतलब उनकी भाव मुद्रा होगी कैसी, वर वदन, वर माने होता है श्रेष्ठ, वदन, वदन माने यहां पर होता है मुख, ठीक है, मूर्ति सी सौम्यता की, उनका उनकी भाव मुद्रा मूर्ति के समान सौम्य, ठीक है, श्रेष्ठ सुंदर मुख की मूर्ति के समान सौम्यता वाली उनकी भाव मुद्रा होगी, यानी एकदम मूर्तिमान होंगे, ऐसा प्रतीत होगा जैसे स्वयं मूर्ति हो, एकदम मूर्त के समान सुंदर, ठीक है, सुंदरता की प्रतिमूर्ति होंगे। मुद्रा होगी, भाव मुद्रा उनकी कैसी होगी, वरवदन सुंदर मुख की, मूर्ति सी सौम्यता, मूर्ति के समान सौम्यता होगी उनके मुख से, और सीधे सादे वचन उनके सिक्त होंगे, सिक्त माने सिंचित होंगे, सुधा माने अमृत से, अर्थात उनके साधारण सरल वचन होंगे, सरल वाक्य होंगे जो अमृत से सने हुए वचन होंगे उनके। तो ऐसे तू पहचान लेना। और नीले फूले कमल दल की गात उसकी श्यामता है। फिर बताती है उनका शरीर कैसा है, कहती हैं नीले फूले कमल दल सी, जैसे नीला फूला हुआ कोई कमल का पत्ता हो, दल माने पत्ता, सी माने के समान, सब में उपमा अलंकार है। गात माने होता है शरीर, श्यामता माने सांवलापन, ठीक है, ठीक है, सांवलापन। कि नीले फूले कमल के पत्ते के समान उनके शरीर की श्यामता है।
और पीला प्यारा वसन, वसन माने होता है वस्त्र, कटि माने होता है कमर, पीला प्यारा वस्त्र कमर में पहनते हैं। फबीला, फबीला माने होता है सुंदर, और पीला प्यारा सुंदर सा एक वस्त्र वे कमर में पहनते हैं। और छूटी काली अलक मुख की कांति को है बढ़ाती, कांति माने होता है चमक या सौंदर्यता। छूटी काली अलक, अलक माने होता है लट, लट यानी कि बालों की लट, चुटिया कह सकते हो। छूटी हुई काली बालों की एक लट मुख पर लटकती होगी, जो कि मुख की सौंदर्यता को सैकड़ों हजारों गुना बढ़ा देती है। सदवस्त्रों में नवल तन की फूटती सी प्रभा है, और वह सुंदर साधारण वस्त्रों में सदवस्त्र पहने हुए हैं, और उनके शरीर की जैसे उनके शरीर से प्रभा फूट रही हो ऐसा प्रतीत होगा। ठीक है, फिर आगे समझो कि सांचे ढाला सकल वपु है दिव्य सौंदर्यशाली, सतपुष्पों की सुरभि उसकी प्राण संपोषिका है। सांचे में ढाला है सकल वपु माने शरीर, ठीक है, वपु माने शरीर, वपु माने शरीर। सांचे ढाला, उनका संपूर्ण शरीर ऐसा प्रतीत होता है जैसे सांचे में ढाला गया हो। ठीक, दिव्य सौंदर्यशाली, उनका शरीर दिव्य दैवीय गुणों से युक्त, सुंदरता से युक्त, एकदम सांचे में ढाले हुए के समान होगा। सतपुष्पों सी सुरभि, सुरभि माने होता है सुगंध, और सुंदर सुंदर पुष्पों की सुगंधी उनके उसकी उनके शरीर से सुंदर सुंदर पुष्पों की, की सुगंधी आ रही होगी, जो प्राणों की संपोषिका है, अर्थात प्राणों का पोषण करने वाली, मृतप्राय हुए लोगों के प्राणों की पोषण करने वाली सुगंधी उनके शरीर से आ रही होगी, मंद मंद। और दोनों कंधे, उनके दोनों कंधे कैसे होंगे? वृषभ माने होता है बैल, वर माने होता है श्रेष्ठ। वृषभ वर श्रेष्ठ बैलों के समान, बड़े ही सजीले, बड़े ही सुंदर, बड़े ही पुष्ट उनके दोनों कंधे होंगे। लंबी बाहें, उनकी लंबी बाहें कैसी होंगी? कलभ कर हाथी की सूंड के समान, हाथी की सूंड के समान सुंदर क्या होगी?
उनकी लंबी बाहें शक्ति की पेटिका हैं, शक्ति संपन्न उनकी दोनों बाहें क्या हैं? शक्ति संपन्न उनकी दोनों बाहें हैं। ठीक है, कैसी? हाथी के सूंड की समान उनकी दोनों बाहें शक्ति संपन्न है। ठीक, फिर देखो शक्ति की पेटिका है अर्थात शक्ति का भंडार है। तो हमने आपको यहां पर क्या बताया, रस संपूर्ण में कौन सा है? वियोग श्रृंगार है। बार बार मत पूछना, वियोग श्रृंगार रस है संपूर्ण में। ठीक है, संपूर्ण वियोग श्रृंगार है। छंद अगर बात करें हम तो संपूर्ण में मंदाक्रांता छंद है। ठीक है, मंदाक्रांता छंद है। ठीक है, अलंकार, अलंकार अधिकतर रूपक और उपमा अलंकार आए हैं, उपमा। ठीक है, शब्द शक्ति, शब्द शक्ति इसमें कौन कौन सी हैं? दो हैं, अभिधा, अभिधा और लक्षणा, दो शब्द शक्ति हैं इसमें। रस छंद अलंकार हो गया, शब्द शक्ति होगा। गुण, गुण माधुर्य है, माधुर्य और प्रसाद दो गुण इसमें आए हुए हैं। ठीक है, अगर हम भाषा की बात करें इसमें संपूर्ण में भाषा जो है वो खड़ी बोली है। कौन सी है? खड़ी बोली है, साहित्यिक खड़ी बोली भाषा इसमें है। तो ये सारी बातें क्लियर हो गई हैं। अब हम बढ़ते हैं आगे। फिर क्या बताती हैं राधिका जी कि राजाओं सा सिर पर लसा दिव्य आपीड़ होगा। आहा, क्या वर्णन चल रहा है कि राजाओं का सिर पर लसा, राजाओं सा सिर पर लसा दिव्य आपीड़ होगा। शोभा होगी उभय श्रुति में स्वर्ण के कुंडलों की, नाना रत्ना कलित भुज में मंजू के यूर होंगे, मोती माला लसित उनका कंब सा कंठ होगा। समझो भैया, इतने दिन तुम किसी पुरुष को स्त्री की सौंदर्य का वर्णन करते हुए सुना होगा, आज ये एक स्त्री एक पुरुष का सौंदर्य वर्णन कर रही है। समझो, राजाओं सा, राजाओं के समान उनके सिर पर लसा माने सुशोभित होगा, सुशोभित होगा या शोभित होगा, क्या होगा? शोभित होगा। दिव्य माने दैवीय गुणों से युक्त और आपीड़ माने होता है मुकुट। ठीक है, कि राजाओं के समान उनके सिर पर दिव्य मुकुट क्या होगा? सुशोभित होगा। ऐसे पहचानना। शोभा होगी उभय, उभय माने होता है दोनों, श्रुति माने होता है कान, दोनों कानों में स्वर्ण अर्थात सोने के कुंडलों की शोभा होगी, यानी दोनों कानों में सोने के कुंडल वे धारण किए होंगे। ठीक। नाना रत्नाकलित, रत्नाकलित यानी रत्नों से जड़ित, ठीक है। भुज माने भुजा में, मंजु माने सुंदर, केयूर माने बाजूबंद। बाजूबंद जानते हो, यहां पर पहने जाते हैं, यहां पे बाजूबंद, यहां पे हाथों में इधर और इधर वहां बाजूबंद पहने जाते हैं, ठीक है। तो कहते हैं कि नाना विभिन्न प्रकार के रत्नों से युक्त उनकी भुजाओं में केयूर होंगे, वे भुजाओं में केयूर यानी बाजूबंद धारण किए होंगे। और फिर कहते हैं कि मोती माला लसित, मोतियों की माला से सुशोभित, लसित माने सुशोभित, उनका कंबु माने होता है शंख जो बजाया जाता है, सा माने के समान कंठ होगा, उपमा अलंकार, ठीक। और मोती माला से सुशोभित उनका, मोतियों की मालाओं से सुशोभित उनका शंख के समान कंठ होगा। समझ गए? हम्म, आगे बढ़ो। फिर कहते हैं कि तेरे में है नया गुण जो तू व्यथाएं सुनाए। अब कहती हैं राधिका, यार पवन तू ये बता, तेरे में तो वो गुण है नहीं, तेरे में तो वो गुण है नहीं कि तू व्यथा को सुना पाए, तू सुना तो नहीं सकती, तो महसूस करा सकती, तू महसूस करा देना श्री कृष्ण को। कैसे? तेरे में है न यह गुण, ऐसा गुण नहीं है जो तू व्यथाओं को सुना दे। Gyansindhu classes dot in एक ऐसा वेबसाइट, Gyansindhu classes dot in, आप सही स्पेलिंग डालना। वेबसाइट पे 9, 10, 11, 12 चार कक्षाएं मिलेंगी ऊपर ही, जिसमें आपको 12 पर क्लिक करना है तो लाइन बाय लाइन आपको सारे वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे। और अगर आपको प्लेलिस्ट ढूंढनी आती है तो यूट्यूब चैनल में जाओ और प्लेलिस्ट में देख लो, सब क्रमबद्ध वीडियो लगे हुए हैं। प्लेलिस्ट देख लो, ज़्यादा अच्छा है क्योंकि वहाँ पर एक दो वीडियो देर में अपडेट होते हैं, लेकिन प्लेलिस्ट में हर बार अपडेट होते रहते हैं, हर रोज़ हर घंटे, ठीक है।
तो डेली लाइव क्लास आपकी शाम आठ बजे होती है इंटरमीडिएट वालों की, सात बजे हाई स्कूल वालों की। एक घंटे के आसपास की हमेशा क्लास होती है, कुछ क्लासेस कम भी हो सकती हैं। अगर आपकी इच्छा 95 प्लस की है बोर्ड में तो आप हमारे साथ हिंदी के लिए जुड़ जाएं और साथ ही तमाम मॉडल पेपर्स हम आपको अनसॉल्व पेपर्स देते रहते हैं। बस इतना सा आगे समझिए कि तेरे में है ना यह गुण जो तू व्यथाएं सुनाए, ए पवन तुझ में तो ये गुण है नहीं कि तू व्यथा को सुना पाए, यानी तू किसी, तू मेरी व्यथा को, मेरे दर्द को, मेरे दुख को तू सुना दे, ऐसी तेरे में ताकत नहीं है, ऐसा तेरा गुण नहीं है। व्यापारों को प्रखर मति और युक्तियों से चलाना, तू अपने क्रिया व्यापारों को अर्थात क्रियाकलापों को, व्यापारों मतलब क्रियाकलापों को प्रखर मति, प्रखर बुद्धि और युक्तियों, युक्तियों यानी उपायों से क्या करना, चलाना। बैठे जो हो निज सदन में, निज माने अपने, सदन माने घर, अगर वे श्री कृष्ण अपने घर में बैठे हों, मेघ सी कांति वाले, मेघ सी कांति वाले अर्थात घनश्याम की तरह, सांवले बादलों के समान कांति यानी चमक वाले, तो चित्रों को इस भवन के ध्यान से देख जाना, तो तू इस भवन के सारे चित्रों को बड़े ध्यान से देखना। सारे चित्र उसमें लगे होंगे, वे अपने कमरे में बैठे होंगे, उसमें बहुत सारे चित्रकारों ने चित्र लगाए होंगे, तो वहां पर तू ध्यान से उन सारे चित्रों को देखना। और फिर जो चित्रों में विरह विधुरा का मिले चित्र कोई, कहती हैं राधिका, बड़े जुगाड़ होते हैं मोहब्बत में, बहुत जुगाड़ों से मोहब्बत चलती है, समझो। जो चित्रों में विरह विधुरा, विरह विधुरा माने विरह से व्याकुल, विरह से वियोग, यानी विरह और वियोग से युक्त उसी को कहते हैं विरह विधुरा का मिले चित्र कोई। अगर उसमें विरह से व्यथित किसी नायिका का कोई चित्र मिले, पूरे कमरे के चित्रों को देखना तू, अगर कोई विरह से व्यथित महिला का चित्र वहां पर मिले तो जाके निकट उसको भाव से यों हिलाना, तो जाकर के उसको उसी में पूरी हवा लग जाए तेरी, तू हवा बननी है ही है और उसी में जाके लग जाना, और जब उसी में लग जाना उसको यों हिलाना, ऐसे हिला देना कि प्यारे होके चकित, तो प्यारे श्री कृष्ण आश्चर्यचकित होकर के जिससे चित्र को देखें, ठीक है, चित्र की ओर देखें, आशा है यों, तो इससे ये आशा है हमें, यों माने इससे, इस प्रकार आशा ये है कि सूरत यानी याद उनको हो सकेगी हमारी, तो आशा करती हूं कि हो सकता है उनको इस तरह से आ, हमारी याद हो सके, याद हमारी आ जाए, ठीक है। फिर देखो, जो कोई भी इस सदन में चित्र हो उद्यान का हो, ठीक है, अगर इस घर में यानी जहां पर श्री कृष्ण बैठे हैं तो अगर कोई उद्यान का चित्र हो, उद्यान मतलब क्या होता है? पार्क, अंग्रेजी में पार्क कहते हो, उद्यान बगीचा। अगर किसी उद्यान का चित्र हो और हो प्राणी विपुल उसमें घूमते बावले से, अगर कोई वहां पर एक महिला का चित्र लगा है तो उसको बहुत तेजी से हिलाना, हो सकता है इसी तरह हमारी याद आ जाए, ध्यान आ जाए हमारा। और अगर ये भी ना हो, मतलब जुगाड़ बहुत बताती हैं राधिका जी कि अगर ये भी न हो तो क्या करना, तो कहती हैं कि उसमें एक उद्यान का चित्र होगा, अगर ये चित्र न हो तो वो चित्र होगा। कहती उसमें एक उद्यान का चित्र होगा जिसमें प्राणी व्याकुल होकर इधर उधर घूम रहे हों। ऐसा अगर चित्र हो कि विपुल, विपुल माने बहुत सारे, उसमें घूमते बावले से पगलाए हुए प्राणी सब उसमें तमाम लोग घूम रहे हों, तो जाके सन्निकट, सन्निकट मतलब पास में उनके जाकर के और उसको हिला देना, उसे भी हिला देना। देवात्मा को सुरति ब्रज के व्याकुलों की कराना, तो इस तरह उनको पूरे ब्रज के लोगों की तू याद करा देना देवात्मा स्वरूप श्री कृष्ण को, ठीक, इस तरह याद करा देना तू। फिर देखो बहुत मस्त आया कि कोई प्यारा कुसुम गहला, गहला करें यार, कोई प्यारा कुसुम कुमला गेह में जो पड़ा हो, तो प्यारे के चरण पग पर ला डाल देना उसी को। कहती हैं कि अगर कोई प्यारा सा पुष्प कुम्हलाया हुआ यानी मुरझाया हुआ, गेह माने घर में पड़ा हो, जो यदि पड़ा हो तो प्यारे के चरण अर्थात प्यारे श्री कृष्ण के चरणों पर ला करके उसको डाल देना उसी को, ठीक है। और यूं देना ऐ पवन बतला, हे पवन तो इस तरह ये बतला देना कि फूल सी एक बाला, इसी फूल की तरह एक बाला, बालिका मलाना अर्थात मुरझा करके, मलाना हो करके, मलिन मलिन हो कर करे करके कमल पग को तुम्हारे चरण कमलों को चूमना चाहती है। चरण कमल में रूपक अलंकार है, फूल सी में उपमा अलंकार है, समझ गए।
कहती हैं अगर मान लो कोई उस घर में मुरझाया हुआ फूल पड़ा हो, भाई पड़ा तो होगा ही, अगर मुरझाया हुआ फूल पड़ा हो तो तुम क्या करना, उस फूल को ले आना और उस फूल को ला करके उनके चरणों पर डाल देना। जब आप उनके चरणों पर फूल को डालेंगी तो उनको ये महसूस होगा कि कोई सुंदर बाला इसी तरह फूल की तरह मुरझा रही है और मेरे चरण कमलों को चूमना चाहती। इतनी सी बात है। जो प्यारे मंज उपवन या वाटिका में खड़े हों, अगर श्री कृष्ण प्यारे माने श्री कृष्ण, मंज माने सुंदर, उपवन माने बगीचा, छोटा सा बगीचा, वाटिका बावड़ी में खड़े हों तो छिद्रों में कोड़ित करना वेणुसा कीचकों को, कीचक माने होता है बांस, ठीक है, कुणित करना अर्थात कुणित की ध्वनि करना, वेणुसा अर्थात बांसुरी के समान, छिद्रों में छेदों में जाकर के। अगर किसी उपवन या वाटिका में श्री कृष्ण खड़े हों तो वहां पर लगे हुए बांसों के छिद्रों में जाकर के बांसुरी के समान ध्वनि करना, कुणित करना। यो माने इस तरह होवेगी सुरति माने याद, तो इस तरह उनको याद आएगी सर्व गोपांगना की, समस्त गोपिकाओं की, गोपांगना यानी गोपिकाओं की उनको इस तरह याद आएगी कि जब हम बांसुरी बजाते थे तो गोपिकाएं दौड़ी आती थी, तो इस तरह याद आ जाएगी उनको। जो है वंशी, वंशी माने बांसुरी के श्रवण रुचि, सुनने से दीर्घ उत्कंठ होती, जो बांसुरी की ध्वनि को सुनने से दीर्घ बहुत ज्यादा उत्कंठित हो जाती। इस तरह याद आएगी उनको अगर तुम बांसों को बजाओगे। फिर कहती हैं कि ला के फूले कमल दल को शाम के सामने ही, थोड़ा थोड़ा विपुल जल में व्यग्र हो हो डुबाना, यो देना ए भगिनी जतला एक अम्भोज नेत्रा, आंखों को हो विरह विधुरा वारी में बोरती है। कहती हैं कि लाके फूले कमल दल को, कमल के पत्ते को, फूले हुए विकसित, पूर्ण विकसित फूले हुए कमल के दल को यानी पत्ते को शाम के सामने ले आना और थोड़ा थोड़ा विपुल माने बहुत ज्यादा जल में, व्यग्र माने उद्विग्न हो हो करके, व्याकुल हो हो करके उसको डुबाना। यानी एक पत्ता ले लेना, कमल का पत्ता कैसा होता है, ऐसा होता है, कहते हैं कमल की पंखुड़ी को ले लेना और इस पत्ते को विपुल जल में, बहुत ज्यादा जल में, व्याकुल हो हो, व्यग्र माने व्याकुल हो हो करके डुबाना, यों देना। अय भगिन, भगिन माने बहना, भगिन माने बहन, हे बहन, इस तरह उनको जतला देना यानी कि बता देना कि एक अंभोज नेत्रा, अंभोज में नेत्रा माने कमल जैसे नेत्रों वाली, ठीक है, कमल नेत्रों वाली, अंभोज माने होता है कमल। इस तरह बता देना कि एक कमल नयनी, कमल जैसी नेत्रों वाली आंखों को हो विरह बुधरा वारी में बोरती है। अर्थात ऐसे ही ये जब कमल दल को तुम बहुत ज्यादा पानी में डुबोगे तो इस तरह क्या होगा, इस तरह इस तरह उनको जतला देना यानी उनको प्रतीति करा देना, उनको बता देना हे बहन कि आंखों को विरह विधुरा, विरह से व्याकुल, वारी माने जल में बोरती है यानी कि डुबोती है। एक कमल नेत्री, एक कमल नेत्री बाला, एक राधिका जो इस पत्ते की तरह, जैसे ये कमल नयन जैसा पत्ता है, नैनों जैसा ये पत्ता है, इसी तरह वो अपने नैनों नैनों को दिन रात डुबोए रहती है आंसुओं में। समझ गए आप? फिर देखो, देखिए आपका कर्तव्य बनता है एक एक घंटे की क्लास। मैं आज इसको पूरा चैप्टर खत्म कर दूंगा, बस यही क्लास में, दोबारा नहीं, दूसरा पार्ट नहीं बनेगा, यही पूरा। थकना तुमको नहीं है, हम तो थकते ही नहीं हैं, है ना। ईश्वर करे हम कभी न थकें और आपको पढ़ाते रहें बहुत ज़्यादा, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको तो एक बार कोर्स पढ़ के निकल लेना है। हमें हर साल आप जैसे तमाम बच्चों के लिए नई लाइव क्लास चलानी होती है। अब इस बार भी हम नई लाइव क्लास चला रहे हैं, ऐसा नहीं, हमारे पास ये पवन दूतिका के ही तीन प्रकार के वीडियोस पड़े हुए हैं। तीन सालों में चार बार हमने पढ़ाया है पवन दूतिका। अगर एग्जाम वाली चीज़ें देख लें तो पाँच छः बार हम हमने पढ़ा दिया। फिर भी मैं पढ़ा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि आप हमेशा नई क्लास नए तरीके से देखना चाहते हैं, हर बच्चे को नया तरीके से हमेशा पढ़ाना चाहते हैं, हम भी और आप भी पढ़ना चाहते हैं, इसलिए नया पढ़ाना पड़ता है। हर साल वही चीज़ फिर से पढ़ानी पड़ती है क्योंकि आप लोग जुड़ नहीं पाते हैं कहीं ना कहीं, तो ये मेहनत हमको करनी पड़ती, नहीं तो केवल वीडियो आपको देखना, आपको पढ़ना है तो पुरानी प्लेलिस्ट में पूरा सिलेबस कंप्लीट है, कुछ करना ही नहीं है। लेकिन लाइव क्लास हमेशा चलाते हैं हम नए सेशन के लिए, तो इस बार भी नए सेशन के लिए आपके लिए क्लास है, नए तरीके से होती है। तो कहती है धीरे लाना वहन करके, वहन करके मतलब ढोकर, ढोकर लाना, ढोकर, ठीक है।
नीप, नीप माने होता है कदम्ब, नीप माने क्या होता है? कदम्ब। पुष्प माने फूल। धीरे वहन करके ढो करके तू हवा में कदम्ब का पुष्प लाना। कदम्ब जानते हो जो खाए जाते हैं, कदम्ब का कोई पुष्प लाना। और प्यारे के चपल माने होता है चंचल, दृग माने नेत्र के सामने डाल देना। तो प्यारे के चंचल नेत्रों के सामने ला करके कदम का फूल डाल देना। और ऐसे देना प्रकट दिखला नित्य आशंकिता हो। और इस तरह उनको क्या करना, दिखा देना कि नित्य आशंकित होकर के, नित्य नित्य शंकाग्रस्त, आशंकिता माने भयभीत, भयभीत कह लो, बिछड़ने से भयभीत या शंकाग्रस्त। कैसी होती विरह वश में मैं नित्य रोमांचिता हूं। रोमांचिता मतलब होता है रोम खड़े होना, ठीक है, रोम खड़े होना ही क्या है, रोमांचिता है। तो जैसे एक कदम का कोई पुष्प होता है, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूं कि कदम का पुष्प होता कैसा है। ठीक, मैं कदम का पुष्प आपको एक बार दिखा देता हूं कि कैसा होता है। हाँ, मैं दिखा देता हूं कदम्ब का पुष्प। अब ये देखो, यहां पर तुम देख सकते हो ये कदम्ब का पुष्प है, इसके कैसे रोएं खड़े हैं, सारे रोएं खड़े हैं। अब राधिका कहते हैं कि इसी तरह रोज तुम्हारी याद में शंकाग्रस्त हो हो करके मैं रोमांचिता हो उठती हूं, मेरे भी रोएं इसी कदम की तरह खड़े हो जाते हैं। तो इस तरह भाव आप देखिए कितना भाव विभोर होकर के लिखा है, और भाव विभोर होकर के वो अपनी बातें बताती हैं कि नित्य रोमांचिता हो विरहवश, विरह के वश में पड़ करके मैं कैसी होती हूँ, नित्य प्रति रोमांचित होती हूँ, मेरे रोएं कैसे खड़े होते हैं। जब तुम उनको कदम का पुष्प ले जाकर के उनके सामने डालोगी तो पता चल जाएगा। बैठे नीचे जिस बिटप के श्याम होवे उसी का, कोई पता निकट उनके नेत्र के ले हिलाना। यो प्यारे को विद्युत करना चातुरी से दिखाना, मेरे चिंता विजित चित्त का क्लांत हो कांप जाना। कहते हैं कि बैठे नीचे जिस विटप, विटप माने वृक्ष हमने बताया अभी, श्याम जिस वृक्ष के नीचे बैठे हूं उसी का कोई पत्ता उनके नेत्रों आंखों के सामने लेकर के हिलाना। यो इस तरह प्यारे को विदित करना, विदित करना यानी कि बताना, चातुरी से, बड़ी बड़ी चातुरी यानी चतुरता से उनको दिखाना। मेरे चिंता विजित अर्थात जिसको चिंता ने जीत लिया हो, अर्थात चिंताग्रस्त, चित्त माने हृदय, चिं, मेरे चिंताग्रस्त हृदय का क्लांत होकर के यानी कि दुखी होकर के, दुखी होकर के कांप जाना, उनको दिखा देना। अगर कोई पत्ता पेड़ का हो तो उसको हिला देना थर्रा करके, इस तरह उनको पता चल जाएगा। मेरे चिंताग्रस्त हृदय का कांप जाना उनको इसकी महसूस हो जाएगा, इनकी प्रतीत हो जाएगी। सूखी जाती मलिन लतिका मोस्ट इंपार्टेंट है। अगर कोई सूखती हुई मलिन माने मुरझाई हुई, लतिका माने बेल लता जो धरा में पड़ी हो, अगर मुरझाई हुई कोई बेल लता धरती में पड़ी हो तो क्या करना, पांवों के निकट उसको श्याम के ला गिराना। तो श्याम के पांवों के निकट उस लता को ला करके गिरा देना। अगर कोई बेल लता पड़ी हो मुरझाई हुई कहीं, तो तू ढूंढ ढांड के उसको लाना और श्याम के चरणों के आगे गिरा देना। सीधे से प्रकट करना, प्रकट करना बता देना, प्रीति से वंचिता हो, तेरे प्रेम से वंचित हो करके मेरा अति मलिन होना और सूखते नित्य जाना। इस तरह बतला देना कि जैसे ये बेल लता तुम्हारे तुम्हारी चिंता में इसी बेल लता की तरह मैं नित्य प्रति सूखती जा रही हूं। ठीक है, इस तरह बता देना। और कोई पत्ता नवल तरु का पीत जो हो रहा हो, तो प्यारे के दृग युगल के सामने ला उसे ही, धीरे धीरे संभल रखना और उन्हें यूं बताना, पीला होना प्रबल दुख से प्रोषिता सा हमारा। अगर कोई पत्ता नवल माने नए नए तरु का हो, यानी पेड़ का कोई नवीन पत्ता हो, नव पत्ता हो, तो पीत अगर वो पीला हो रहा हो, तो प्यारे के दृग युगल दोनों नेत्रों के सामने ला करके धीरे धीरे संभाल करके उनके सामने रखना और उन्हें इस तरह बता देना, मेरा भी उनके प्रबल दुख से प्रोषित पतिका नायिका जिसका पति परदेश चला गया हो, ऐसी नायिका के समान मेरे प्रबल दुख को उनको बता देना, मेरा पीला होना उनको बता देना। सिंपल सा है, कोई कठिन नहीं है। और यों प्यारे को विदित करके सर्व मेरी व्यथाएं। आखिरी में देखिए मजा आता है, आखिरी मजा आता है। समझो क्या होता है कि यों माने इस तरह प्यारे श्री कृष्ण को विदित करके, यानी कि बता करके, जना करके, ठीक है, बता करके सर्व मेरी व्यथाएं, मेरी सारी व्यथाएं, मेरे सारे दुख दर्द इस तरह बता करके धीरे धीरे वहन करना, पांव की धूल लाना, इस तरह सारा वर्णन कर देना, प्रतीत करा देना, बता देना। और क्या करना कि पांव की उनकी धूल तू वहन करके ढोकर ले आना। थोड़ी सी भी चरण रज जो लान देगी हमें तू, अगर तू तनिक भी हमको चरण रज उनके चरणों की धूल ला करके नहीं देगी, हा कैसे तो व्यथित चित्त को मैं बोध दे सकूंगी, तो हाय कैसे मैं अपने व्यथित चित्त माने हृदय को बोध माने समझा सकूंगी, सहारा दे सकूंगी, मैं अपने चित्त को कैसे समझा सकूंगी अगर तू उनकी चरण धूलि नहीं ला पाई तो मैं अपने इस दुखी चित्त को कैसे समझा सकूंगी। और फिर देखना कि पूरी होवें न यदि, अंत में क्या कहती हैं कि पूरी न होवें यदि तुझसे अन्य बातें हमारी। अरे जो जो हमने बताया है वो अगर पूरा न कर सके तू, तो मेरी विनय, विनय माने विनती इतनी मान ले और चली जा। छू के प्यारे कमल पग को, उनके चरण कमल, प्यारे के चरण कमलों को छू लेना, प्यार के साथ आ जा और जी जाऊंगी हृदय तल में मैं तुझी को लगा के। तू भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों को छू लेना और आना मेरे लग जाना, मैं तुझको ही अपने हृदय में लगा करके जी लूंगी, सह लूंगी, ये दूरी सह लूंगी मैं। चार दिनों का प्यार और रब्बा बड़ी लंबी जुदाई, है ना, ये लंबी जुदाई है उनकी। कहती हैं कि बस कुछ ना अगर कर, भाई अंत में थक जाती, समझाती समझाती। अब उनको भी यही पता है कि ये सब पवन नहीं कर पाएगी, लेकिन अब मोहब्बत में आदमी क्या क्या कर बैठता है, है किस किस को आदमी मान लेता है, पहाड़ों पर्वतों को झरनों को आदमी मान लेता है, संदेश मोहब्बत में न जाने किसको किसको सुनाते हैं। मेघदूत में वो यक्ष मेघ को अपना संदेश वाहक मान लेता है, डाकिया मान लेता है, कि सपनों में अपनों के हाथ दे गया, मेरी रातों की हाय, मेरी रातों की, मेरी रातों की नींद ले गया, डाकिया डाक दे गया। तो डाकिया समझो, यहाँ पर डाकिया बनाया है पवन को, दूतिका बनाया है, मेघ को ऐसे ही दूत बनाया था, मेघदूत कालिदास की रचना है। यक्ष की जब उसकी यक्षिणी विरह, उसकी यक्षिणी वियोग में हो, होता है, वो यक्षिणी उसकी बिछड़ जाती है तो वो बादलों को दूत बनाता है। तो इस तरह प्रेम में होता है ऐसा कि मानवीकरण अलंकार भी इसमें आया है, क्योंकि पवन को मनुष्य रूप में दर्शाया गया है जहाँ तहाँ, तो मानवीकरण अलंकार भी यहाँ पे है। तो पूर्ण रूप से हमने आपको इसमें बता दिया है चीज़ें, और उम्मीद है आपको पूरा बिल्कुल दिमाग में आपके बैठ गया होगा। उम्मीद नहीं है, पूरा हंड्रेड परसेंट श्योर है, क्योंकि कठिन कुछ था नहीं, जितने भी मीनिंग्स थे मैंने एक एक करके बता दिए हैं, कुछ बचा नहीं है। नहीं समझ में आया होगा तो एक बार फिर से देख लेना, दो डबल समय बर्बाद करेंगे तो ज़िंदगी में भूलेंगे नहीं, मैं ये समझता हूँ। फिलहाल तो एक ही बार में आप नहीं भूलेंगे, बहुत कठिन चैप्टर ये नहीं है। तो एक बार शेयर कर दीजिए, और एक घंटा लगभग हो रहा है। उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसको चैनल को तो सब्सक्राइब करेंगे ही आप लोग ना, क्योंकि भाई हम आपके लिए मेहनत करते हैं, आप सामने नहीं हैं तो हम कुछ भी नहीं हैं। तो आपका अस्तित्व, हमारा अस्तित्व, हमारा वजूद आपकी वजह से है, तो आप लोग हमारे हमारे लिए बहुत बड़ी चीज़ हैं, इसलिए आपको सब्सक्राइब तो करना ही है भाई। टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, क्योंकि सारी अपडेट मैं वहीं देता हूँ। आज कमेंट नहीं पढ़ पाऊँगा क्योंकि आप समझ रहे हैं ना, तो बहुत ज़्यादा समय हो चुका है। धन्यवाद।